दोस्तों, Bollywood Carpet चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड की खूबसूरत अभिनेत्री Shraddha Kapoor के 2020 और 2021 में आने वाली मूवी के लिस्ट के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दे और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि हमारा वीडियो आप तक पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, बॉलीवुड अभिनेत्री Shraddha Kapoor की पहली मूवी नागिन आने वाली है। इस मूवी में Shraddha Kapoor एक इच्छाधारी नागिन की भूमिका निभाने वाली है। ये मूवी तीन फिल्मों की श्रृंखला होगी, यानी कि ये फिल्म तीन पार्ट में रिलीज होने वाली है। इस फिल्म का नेम नागिन होने वाला है और इस फिल्म का डायरेक्शन विशाल फुरिया करने वाले हैं और इस मूवी को प्रोड्यूस निखिल त्रिवेदी द्वारा किया जाएगा। में पहली बार Shraddha Kapoor बड़े पर्दे पर इच्छाधारी नागिन की भूमिका निभाते हुए नजर आएगी। Shraddha Kapoor बड़े पर्दे पर नागिन का किरदार निभाने के लेकर बेहद ही उत्साहित थे। इस फिल्म से Shraddha Kapoor की अनाउंसमेंट से ही सोशल मीडिया पर Shraddha Kapoor के नागिन की यादें वायरल होने लगी है। Shraddha Kapoor ने सोशल मीडिया पर यह भी कहा था कि नागिन की भूमिका निभाकर वो खुश होगी, क्योंकि वो हमेशा से ही ऐसी भूमिका निभाने की ख्वाहिश रखती थी कि वो नगीना और निगाहें में श्रीदेवी को देखकर। Shraddha Kapoor बॉलीवुड की पहली अभिनेत्री नहीं है जो एक इच्छाधारी नागिन की भूमिका में नजर आएंगी। भारतीय लोकगीतों के आकार बदलने वाले सांप के काल्पनिक चरित्र को श्रीदेवी, रेखा और रीना रॉय जैसी कई प्रसिद्ध अभिनेत्रियों द्वारा सराहा गया है। इस बार Shraddha Kapoor नए युग की इच्छाधारी नागिन का किरदार निभाने वाली है। Shraddha Kapoor की ये जबरदस्त मूवी 2021 की शुरुआत में रिलीज होगी। इसके अलावा Shraddha Kapoor की दूसरी मूवी डायरेक्टर लव रंजन द्वारा बनाई जाएगी, पर इनका टाइटल अभी तक तय नहीं हुआ है। पर इस मूवी में स्टारकास्ट के तौर पर Shraddha Kapoor के साथ रणबीर कपूर होने वाले हैं। इस मूवी को Shraddha Kapoor की नागिन मूवी के बाद 2021 में रिलीज किया जाएगा। इसके अलावा Shraddha Kapoor की तीसरी मूवी Chanda Mama Door Ke आने वाली है और ये मूवी एक हिंदी विज्ञान कथा अंतरिक्ष फिल्म होने वाली है और इस मूवी को डायरेक्ट संजय पूरण सिंह चौहान द्वारा किया जाएगा और इस मूवी को प्रोड्यूस विक्की रानी द्वारा किया जाएगा। और इस मूवी में Shraddha Kapoor के साथ आर माधवन और नवाजुद्दीन सिद्दीकी होने वाले हैं और इस बार इस मूवी को 60 करोड़ के बजट पर बनाया गया है। ये मूवी 2021 के अंत में रिलीज हो सकती है, ऐसा अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा Shraddha Kapoor की चौथी मूवी Dhadkan 2 आने वाली है। ये Dhadkan 2 मूवी 2000 के साल में एक धड़कन का दूसरा पार्ट है। 2000 के साल में जो धड़कन मूवी आई थी वो एक लव स्टोरी पर आधारित थी और इस मूवी को डायरेक्ट धर्मेश दर्शन द्वारा किया गया था। और इस मूवी की स्टारकास्ट की बात की जाए तो इसमें हमें शिल्पा शेट्टी, सुनील शेट्टी और अक्षय कुमार लीड एक्ट्रेस के तौर पर दिखाई दिए थे। वहीं अतिथि किरदार में महिमा चौधरी दिखाई दिए थे और एक प्रेम त्रिकोण संबंधित लव स्टोरी थी, यानी कि ट्रायंगल मूवी थी। ये मूवी 2000 की साल की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। धड़कन मूवी बहुत ही सुपर हिट रही थी। अब 20 साल के बाद Dhadkan 2 मूवी आने वाली है और इस मूवी को डायरेक्ट धर्मेश दर्शन द्वारा ही किया जाएगा। इस मूवी में स्टारकास्ट की बात की जाए तो इसमें हमें Shraddha Kapoor और सूरज पंचोली दिखाई देने वाले हैं। इस Dhadkan 2 मूवी को 80 करोड़ की भारी भरकम बजट पर बनाया जाएगा और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ से ऊपर की कमाई कर सकती है, ऐसा अनुमान लगाया गया है। Shraddha Kapoor की Dhadkan 2 मूवी 2022 के शुरुआत में रिलीज हो सकती है। दोस्तों, आप Shraddha Kapoor की कौन सी मूवी देखना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिए और इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दे।